Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि मैं आपका JKSSB CLASS IV की जो recruitment हो रही है उसका इंग्लिश का पोर्शन कवर करवा रहा हूं, जो कि टोटल 20 मार्क्स का है। उसमें से मैंने आपको आर्टिकल्स और डिटरमाइनर्स कंप्लीट करवाया है। टोटल हमारे पास 9 टॉपिक्स हैं और आर्टिकल्स और डिटरमाइनर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं और SPELLINGS का पार्ट 1 और पार्ट 2 भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज जो है हम SPELLINGS का पार्ट 3 लेने वाले हैं। अच्छा, अगर आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके वो लेक्चर्स देख सकते हैं। तो आज हम SPELLINGS का पार्ट 3 पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें नई नई, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज SPELLINGS का पार्ट 3। पार्ट 3 में हम पढ़ेंगे, अ, 10 क्वेश्चंस, हम वो प्रैक्टिस करेंगे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एज ऑलवेज मैं आपको क्वेश्चंस पूछूंगा जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इनको जो है आपने कमेंट्स में करेक्ट, इनकी स्पेलिंग जो है करेक्ट करनी है, ठीक है। यहाँ पर जो है रॉन्ग स्पेलिंग दी गई है तो आपको इन्हें करेक्ट करना है, ठीक है। 4 यहाँ पर दी गई हैं, आपने इन चारों को जो है करेक्ट करना है। आप ट्राई करके देख लीजिए, अगर आपके आंसर सही आते हैं तो ठीक, अगर नहीं भी आते हैं तो आप गूगल वगैरह करके या फिर ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं वो फिर आपको याद रहेगा हमेशा के लिए, ठीक है। ओके, सो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। यहां पर आपको क्या है, डायरेक्शंस क्या दी हैं। Identify the correctly spelled word from the following. यहां पर आपने, अ, करेक्टली जो स्पेल की गई है, जिनकी स्पेलिंग सही है, आपने वो पहचाननी है। अब यहां पर कैसे आपने देखना होता है, अगर आपको पता है कि यार इनमें से एक ना एक स्पेलिंग जो है वो करेक्ट है, मतलब मुझे दिमाग में है कि नहीं, जैसे कि मुझे पहले ही पता है कि इनमें से आ रही है तो आपको पता है, ठीक है, वो तो ठीक है। लेकिन जब आपको नहीं पता तो आपको ये देखना है कि इनमें से कौन सी रॉन्ग है। जैसे कि यहाँ पर इसमें पहली वाली रॉन्ग है, ए पार्ट जो है ये रॉन्ग है, बी पार्ट जो है ये मुझे दिख रहा है कि this is the correct one, ठीक है, तो आपने बी को टिक लगा दे, लगा देना है, ठीक है। अब, उम, सेकंड क्वेश्चन जो है वो क्या है, फैमिलीज की स्पेलिंग जो है कौन सी करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर F A M A L I E S, क्योंकि यहाँ पर ए है तो ये भी गलत स्पेलिंग है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एफ ए एम, लेकिन यहाँ पर कुछ मिसिंग है। थर्ड में देखते हैं हम F A M I L I E S, यहाँ पर जो है ये करेक्ट स्पेलिंग है, मतलब हमारा करेक्ट कौन सा हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से थर्ड क्वेश्चन क्या है, फनियर, ठीक है, फनियर, लेकिन यहां पर डबल ई है तो मतलब ये इनकरेक्ट है।
दूसरे में दूसरे में यहाँ पर डबल एन नहीं है, ठीक है। तीसरे में डबल एन है लेकिन आई कहीं नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर कौन सी करेक्ट हो जाएगी हमारी, डी पार्ट जो है करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि हैप्पीली की स्पेलिंग बताओ कौन सी ठीक है। तो हैप्पीली में ये तो ये तो ठीक नहीं होती, मतलब ये ठीक नहीं है, ठीक है। मतलब हैप्पीली की H A P I L Y तो नहीं होती, H A double P I double L Y भी नहीं होती, ठीक है। तो H A double P I L Y ये जो है ये करेक्ट हो जाएगी हमारी, सी पार्ट जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं question number five. Question number five में ऑप्शन ए क्या दिया है, हैवियर, मतलब हमें हैवियर की जो है करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। हैवियर यहाँ पर है H A H E A V Y E R, ठीक है। यहाँ पर वाई है बीच में जो कि गलत है, H E A V I E R, ठीक है, समझ आ रहा है। मतलब ये जो है हमारी करेक्ट स्पेलिंग है, हैवियर की स्पेलिंग ये हमारी करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। जो यहाँ पर क्या डायरेक्शंस दी गई हैं, आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर बताना है कि रॉन्गली जो स्पेल्ड वर्ड्स हैं वो कौन से हैं इनमें से, ठीक है। अच्छा, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर वन में ऑप्शन ए क्या दिया है, stadium, S T A D I U M, अरे हाँ ऐसे ही तो स्पेलिंग होती है, this is right right. B जो है competitor, C O M P E T I T O R, ये तो स्पेलिंग ठीक है। अच्छा, ऑप्शन सी क्या दिया है, athletic, A T H E L E T I C, athletic की स्पेलिंग जो है यहाँ पर इन यहाँ पर जो है एथलेटिक की स्पेलिंग यहाँ पर इन्होंने गलत दी है, मतलब वहाँ पर टिक कौन सा ऑप्शन करना है जब रॉन्गली स्पेल्ड हो, ऑप्शन सी आपको मतलब टिक करना है, ठीक है। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में ए पार्ट दिया है डिक्शनरी, बी पार्ट दिया है ऑडिटोरियम, सी पार्ट दिया है बायोलॉजी और डी पार्ट दिया है सैल्वेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सैल्वेशन की spelling S A L V E T I O N, V E नहीं होता, यहाँ पर वी ए होता है। सैल्वेशन की स्पेलिंग गलत दी है यहाँ पर, ठीक है। तो मतलब करेक्ट कौन सा हो जाएगा आपका वहां पे, मतलब ये तो रॉन्गली स्पेल्ड है लेकिन आपको टिक कौन सा करना है, सैल्वेशन, ठीक है, ये वाला। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है हमारे पास, ए पार्ट इसमें प्राइमरली, ये तो स्पेलिंग ठीक है, P R I M A R I L Y. B part जो है फाइनली, फाइनली की स्पेलिंग ऐसी नहीं होती, तो मतलब सिंपली फाइनली की स्पेलिंग क्या होती है, F I N A double L Y, मतलब ये जो है आपका ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा जो कि रॉन्ग स्पेलिंग है, ठीक है। ओके, उसके बाद पार्लियामेंट, कांग्रेशनल, गवर्नर और एसोसिएशन। आप देख सकते हैं गवर्नर, कांग्रेशनल और पार्लियामेंट की स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है। एक ही डी पार्ट हमारे पास है जिसकी गलत है, जहां पर होना चाहिए था एसोसिएशन की स्पेलिंग होनी चाहिए थी A double S O C I A T I O N, यहां पर एस आई ओ एन है, मतलब ये जो है हमारा टिक हो जाएगा, ठीक है, ये टिक कर देंगे हम वहां पे। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, ए इसमें रिलीजियस है, यहां पर ही आप देख सकते हैं आर ई एल आई होता है, लेकिन इन्होंने क्या लिखा है आर ई एल ई, ठीक है, तो मतलब इससे क्या हो जाएगा आपका, यहां पर आपको आई लिखना था, मतलब उनको आई लिखना चाहिए था, इन्होंने क्या लिखा है ई लिखा है, मतलब आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ए। तो यहीं पर हमारा ये जो है टॉपिक खत्म हो जाता है। आपको पहचानना कैसे है, आपको बस देखना है, थोड़ा सा ही मतलब फर्क होता है, वहां पे आपको टिक कर देना है। बाकी आपको देखना है, आप दो तरीकों से देख सकते हैं, या तो आप पहले ही पहचान जाएंगे कि कौन सी रॉन्ग है, या तो फिर आप इस तरह से देखेंगे कि आ, मतलब ठीक कौन सी है, आपको कौन सा लग रहा है कि ठीक है। ओके, तो यहाँ पर जो है स्पेलिंग्स का एंड हो जाता है हमारा, स्पेलिंग्स जो है यहीं पर हम ख़त्म करते हैं, और आप अच्छे से प्रैक्टिस रखिएगा इनकी भी, स्पेलिंग्स की भी, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन जहां आप इतनी प्रैक्टिस करेंगे, मतलब मैंने फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस आपको करवाए होंगे अभी तक टोटल में, तो आप वो अच्छे से पढ़ लें, और पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड करूंगा इसका भी, आप प्रैक्टिस कंटिन्यू रखें। तो thank you so much for watching this video, I will see you in the next video. Bye bye, take care.